Hello everyone, welcome to my cooking blog. हम सभी के घरों में चावल बनते ही हैं और अक्सर ऐसा होता है चावल बच जाता है और समझ नहीं आता चावल का क्या करें। आज के चावल की recipe देखने के बाद आपका दिल चाहेगा रोज़ चावल बच जाए। सुबह जो चावल बनाए थे तो बच गया था तो सबसे पहले हम उसमें बारीक कटा हुआ गाजर डालेंगे, बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, प्याज, पत्ता गोभी, हरी मिर्च, धनिया पत्ता, एक चम्मच हल्दी पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, चाट मसाला, नमक स्वाद अनुसार, दो चम्मच मैदा डालकर अब सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और गोल शेप देंगे। आप चाहे तो कोई भी शेप दे सकते हैं। कढ़ाई में तेल डालकर उसमें बॉल डाल देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे। ध्यान रहे, गैस के फ्लेम हाई ना रखें, नहीं तो आपका आपका बॉल ऊपर से जल जाएगा और अंदर कच्चा रह जाएगा। इसीलिए गैस के फ्लेम को लो ही रखें और इसे अच्छे से उलटते पुलटते हुए अच्छे से चारों तरफ़ से सेक लें। ये recipe बहुत ही आसान है। इसे बनाने में मात्र पंद्रह मिनट लगते हैं। आप देख सकते हैं हमारा बॉल्स तैयार हो गए हैं। अब इसे एक प्लेट में अच्छे से सर्व कर लेंगे। आप देख सकते हैं कित, कितना अच्छा और अट्रैक्टिव दिख रहा है। ये बहुत हेल्दी है। आप भी ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Okay, bye bye.